आज हम बनाएँगे क्रंची Caramel Popcorn. ये बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए अब हम ये Caramel Popcorn बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम पॉपकॉर्न को बनाएँगे। सबसे पहले हम रेडीमेड वाला हमने पॉपकॉर्न लिया है, इसको काट करके एक हम गरम कुकर में डाल देंगे। आप गरम कुकर करके डालेंगे तो फटाफट से बन करके तैयार होगा। कुकर में डालने के बाद इस तरीके से घुमा लें और इसे ढक्कन लगा करके तीन मिनट तक के लिए आप छोड़ दें। तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं पॉपकॉर्न कितना अच्छा फूला हुआ है हमारा। आप इसे मकई के दाने से भी बना सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे निकाल भी लेते हैं। बहुत ही अच्छा हमारा पॉपकॉर्न बन करके तैयार हुआ है। अब हम इसका कैरमल बनाएंगे। कैरमल बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन ले लेंगे और उसमें आधा कटोरी हम शक्कर ले डाल देंगे और शक्कर को इसी तरीके से डाल करके फैला दें। इसमें स्पैचुला ज़रा भी नहीं लगाना है। धीमी आंच पे इसे छोड़ देना है। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि ये चीनी पिघलने लगी है। सात से आठ मिनट के बाद आप देख सकते हैं चीनी अच्छी तरीके से घुल गई है। अब आप इस पर स्पैचुला लगा सकते हैं। स्पैचुला से अच्छी तरीके से एक बार मिक्स कर लें। अब इसमें एक छोटा सा टुकड़ा बटर का भी डाल दें। बटर डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। आप देख सकते हैं कि इसका कलर भी चेंज होने लगा है। तो बटर को अच्छी तरीके से इसमें घुल जाने दें। बटर अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ी सी नमक डाल देंगे। मीठी चीज़ में नमक डालने से बहुत ही टेस्टी होता है। और अब खाने वाला सोडा भी डाल देंगे। खाने वाला सोडा डालने से ये कड़क नहीं बनेगा, स्टिकी नहीं बनेगा, बहुत ही क्रंची बनेगा। ये देख सकते हैं आप कितना फ्लफी जैसा हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें हम पॉपकॉर्न को डाल देंगे। पॉपकॉर्न को डालने के बाद बहुत ही केयरफुली आप इसको अच्छी तरीके से मिक्स करें, क्योंकि ये बहुत ही गर्म होता है और गैस बंद करने के बाद ही ये सब काम करें आप। अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आप इसे एक निकाल लें। आप चाहे तो इसे बटर पेपर पे भी निकाल सकते हैं और तीन से चार मिनट तक ऐसे ही छोड़ दें। ठंडा हो जाने के बाद आप देख सकते हैं पॉपकॉर्न कितना अच्छा बन करके तैयार हुआ है। आप जैसे मॉल वगैरह में खाते हैं ना Caramel Popcorn, बिल्कुल वैसा ही बन करके तैयार हुआ है। तो फ्रेंड, कैसी लगी आपको हमारी रेसिपी? अच्छी लगे तो लाइक करें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Take care.